सो हेलो गाइस, आज हम क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं Chemistry से। सो क्वेश्चन कह रहा है कि what is the concentration of the nitrogen ions if equal volume of 0.1 molarity AgNO3 यानी कि silver nitrate and one zero point one molarity of sodium chloride are mix together, यानी कि 0.1 Molarity concentration वाला AgNO3 को मिक्स किया जाता है 0.1 concentration के साथ NaCl को, ठीक है। तो उसमें हमें concentration बताना है Na की, यानी N की नहीं, सॉरी nitrate ions की बतानी है, यानी कि नाइट्रोजन की आयंस की बतानी है। तो क्या होगी, तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को गाइस सॉल्व करने से पहले सबसे पहले हमें पता क्या है क्वेश्चन में, तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में पता क्या है, पता यह है कि 0.1 concentration के साथ AgNO3 को मिक्स किया जाता है 0.1 concentration के साथ NaCl के साथ, ठीक है। NaCl के साथ हम मिक्स कर रहे हैं, मिक्स्ड टुगेदर, ठीक है। सो हमें क्या पता है गाइस, हमें आपको पता ही होगा कि जो 0.1 Molarity का मतलब क्या होता है। 0.1 Molarity का मतलब होता है कि 0.1 मोल्स ऑफ Ag, यानी कि अगर इसकी बात करें सिर्फ, क्योंकि गाइस इसके अगर आयंस बनेंगे तो क्या बनेंगे, Ag प्लस यानी कि सिल्वर वाला आयन बनेगा, ठीक है, एंड 0.1 मोल्स किसके बनेंगे, NO3 माइनस, ठीक है। सो दो आयंस बनेंगे इसमें, क्या कौन कौन से बनेंगे, Ag plus and NO3 minus, ठीक है। सो zero point M, zero point one M का मतलब क्या है, इस concentration का मतलब क्या है कि 0.1 moles of Ag plus and 0.1 moles of NO3 क्या है, प्रेजेंट है in 1000 millilitre of, millilitre of solution, यानी कि 0.1 mole and 0.1 mole of NO3 present in 1 litre. तो 1 लीटर को हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं 1000 मिलीलीटर ऑफ सॉल्यूशन। अब क्या करना है गाइस, इसका मतलब क्या है, ऐसे ही अगर सिमिलरली अब इसकी बात करें दूसरे की, दूसरे हमारा कंपाउंड है, कौन सा कंपाउंड है, दूसरा कंपाउंड कौन सा है, NaCl की बात करें तो सिमिलरली क्या होगा, 0.1 मोल्स कितना concentration है NaCl, सोडियम क्लोराइड की क्या concentration है, 0.1 Molarity, यानी कि 0.1 मोल्स ऑफ Na प्लस, क्योंकि इसका भी क्या आयंस बनेंगे, Na प्लस एंड Cl माइनस, तो 0.1 moles of Na plus and 0.1 moles of Cl minus in कितना होगा, 1000 मिलीलीटर ऑफ सॉल्यूशन। तो हमने स्टेटमेंट लिख दी जो हमें गिवन था उसके बेसिस पे। अब क्या करना है आपको, तो गाइस टोटल मोल्स ऑफ कितने दे रखे हैं इसमें, क्योंकि हमें किसका निकालना है, सोडियम नाइट्रोजन का निकालना है, तो हमें बस इसका काम है, यानी कि हमें बस इस, इस आयन का काम है। तो जो टोटल मोल्स दे रखे हैं वो कितने दे रखे हैं, total moles of NO3 minus कितना दे रखा है, 1 दे रखा है, 1 मोल, 0.1 मोल, 0.1 मोल्स दे रखा है। यानी कि अगर हम बात करें टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन की, तो टोटल वॉल्यूम सॉल्यूशन की बात करेंगे क्योंकि दोनों को मिक्स कर दिया गया है, AgNO3 एंड NaCl को मिक्स कर दिया गया है, और ये है 1 लीटर, ये है 1 लीटर। अगर ये है 1 लीटर एंड ये है 1 लीटर, यानी कि 1000 मिलीलीटर, 1000 मिलीलीटर, टोटल वॉल्यूम कितना होगा सॉल्यूशन का, तो टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 2000 मिलीलीटर हो जाएगा। वॉल्यूम निकल गया। कंसेंट हमें मोल्स पता है, क्या निकालना हमें, concentration निकालनी है, तो concentration यानी कि Molarity निकालनी है। तो Molarity का फॉर्मूला क्या होता है, क्योंकि गाइस क्या होगा, NO3 माइनस का निकालेंगे, nitrate की निकालनी है ना हमें, नाइट्रोजन नहीं, हमें nitrate की निकालनी है, तो nitrate ions की निकल जाएगी आराम से। सो क्या हो जाएगा, सिंपली 0.1 अपॉन में क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है Molarity का, मोल्स अपॉन में वॉल्यूम, ठीक है। सो मोल्स कितना दे रखा है हमारा nitrate का, 0.1, 0.1 एंड वॉल्यूम कितना दे रखा है टोटल सॉल्यूशन का, कितना दे रखा है 200, दे रखा नहीं दे रखा। तो हमें इसे लीटर में लिखना होगा, तो लीटर में लिख देंगे 0 पॉइंट, क्योंकि लीटर वॉल्यूम क्या होता है इस फॉर्मूले में, लीटर में होता है, तो लीटर में लिख देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा 2 लीटर। हम अगर वैल्यू निकालेंगे तो 0.05 concentration. तो nitrate की concentration कितनी आ गई हमारी, 0.015 Molarity. समझ में आया? तो ऐसे करना था इस क्वेश्चन को। I hope you like it. Thanks for watching guys, and if you are new on channel please subscribe to our channel. Till then bye bye.